कांग्रेस मुक्त Bihar बनाने में आरजेडी चल चुका है और वो लगा लगा हुआ है। पिछले चुनाव में भी उनको कटोरा थमा करके चला दिया था।
इस शराबबंदी को लेकर के क्या कहना है? नीतीश कुमार के गृह जिले में जो है सर जहरीली शराब से मौत हुई है।
देखिए, ये सब भारी जांच का विषय है और ये बड़ा दुर्भाग्य का विषय है Bihar में।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। हमारे साथ बात करने के लिए हैं BJP प्रवक्ता अरविंद सिंह और इनसे मेरा सवाल है कि अभी जिस तरह से महागठबंधन में सीटों को लेकर के जो घमासान मचा हुआ है, अब तो आरजेडी क्लियर कर दी है कि हम चौबीसों सीट पर चुनाव लड़ेंगे, अब कांग्रेस का क्या होगा?
देखिए, कांग्रेस मुक्त Bihar बनाने में आरजेडी चल चुका है और वो लगा लगा हुआ है। पिछले चुनाव में भी उनको कटोरा थमा करके चला दिया था और फिर उनको कटोरा लेकर के चलना। और कांग्रेस की आज नेता नीति और नियत विहीन कांग्रेस को Bihar में भी एक क्षेत्रीय दल के पीछे पीछे पिछलग्गू की तरह चलना पड़ रहा है। इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा कांग्रेस के लिए। और राष्ट्रीय जनता दल कांग्रेस मुक्त Bihar बनाने में लगा है। हम तो कांग्रेस मुक्त भारत बना चुके हैं और ये Bihar में क्षेत्रीय दल जिनके साथ एक गठबंधन के लिए सीना खोल के दौड़ रहे थे, आज इनको कटोरा दे करके रोड पर थमा दिया है कि एक एक सीट के भीख के लिए तरस रहे हैं।
इस शराबबंदी को लेकर के क्या कहना है? नीतीश कुमार के गृह जिले में जो है सर जहरीली शराब से मौत हुई है।
देखिए, ये सब भारी जांच का विषय है और ये बड़ा दुर्भाग्य का विषय है Bihar में कि इस तरह से जो मौतें गरीबों का हो रहा है, वो किसी भी जाति का हो, लेकिन वो गरीब हैं और उस पर बहुत भारी जो भी उसमें दोषी हैं, चाहे कोई अधिकारी हो, कितने बड़े हों, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए और उसका एक जिम्मेवारी तय होनी चाहिए।
अभी जिस तरह से महागठबंधन की बात छोड़े, एनडीए की बात अगर करें तो एनडीए में जो है ओबीसी मोर्चा के राष्ट्रीय महामंत्री हैं निखिल आनंद, जो प्रवक्ता भी हैं, उन्होंने साफ तौर से कह दिए हैं कि जो क्षेत्रीय पार्टी है वो आ, उनका कोई अस्तित्व ही नहीं है, उनके अस्तित्व पर उन्होंने सवाल खड़ा कर दिया है।
देखिए, अलग-अलग हर देश के अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग क्षेत्रीय पार्टियां हैं, अलग-अलग कंडीशन में हैं और अलग-अलग तरह से वो राजनीति करते हैं। निखिल जी का कहना दूसरी तरह का, दूसरी बात था।
अगर बात करें एनडीए की तो एनडीए में आज देखा जाए तो कुछ सही नहीं चल रहा है, ये कब तक जो है चलता रहेगा? समय
एनडीए बहुत मजबूती से Bihar में माननीय मुख्य माननीय मुख्य माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में चल रहा है और देश में माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में पूरे विश्व का नेतृत्व कर रहा है।
अरविंद जी, कहने से नहीं होता है, सोशल मीडिया पर आप लोग लड़ाई छेड़ चुके हैं,
और जहां तक बात है, कुछ जो है कालिदास टाइप के नेता लोग भस्मासुरी प्रवृत्ति को अपना बिखेर रहे हैं, जो बाहर में रह के नहीं कर सके हैं वो अंदर में रह करके कर रहे हैं।
यानी कि आप इशारों ही इशारों में जो है वो जदयू को नीचा दिखाने का जो है BJP काम कर रही है।
मैं किसी को नीचा नहीं दिखा रहा हूँ, मैं एक सामाजिक बात बोला हूँ, मैं किसी व्यक्ति के बारे में या दल के बारे में मैं नहीं बोला हूँ। ये परिपाटी चल चुकी है, ये परिपाटी चल चुकी है कि जिस बैसाखी पर आप चलेंगे उसको काटने का, ये सामाजिक रीति बन चुकी है। हम किसी पर नहीं, हमारा गठबंधन बहुत मजबूती से माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में चल रहा है और पूरे देश में माननीय प्रधानमंत्री जी आज विकास पुरुष हैं।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कह रहे थे BJP प्रवक्ता अरविंद सिंह। इस खबर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।